हेलो एबीवान आजा से आमी एन इंटरॉक्चिंट टो अर्थ्कु एंजिनेरिंग और अर्थ्कु एक रेसिस्टेंट इजान अप इस्ट्रक्चरस को चाहिए के निउमेरिकल्स अरू कर देशों first numerical तिरा जाओ, first question चा, estimate the moment magnitude of an earthquake with rapture length of 100 km, rapture width of 50 km and slip of average slip of 3.20 m, the modulus of rigidity is as 35 into 10, sorry 3.5 into 10 to the power 10 newton per meter square, so आमला चा, earthquake magnitude निकालनो चा, अब यू earthquake ले गर्दा बायको, rapture length वानेको चा, 100 km को चा, rapture width वानेको चा, 50 km चा, राइसको चा, average slip वानेको चा, 3.20 m को slip चा, अब मोडुला साफ्रीज जेटीज चा, 3.5 into 10 to the power 10 newton per meter square बायो, so अब आमले चा, calculate गर्नो पर्यो, अब आमले सब बंदा पहिला चा, आमले कि थाउनो पर चा, बंदा है, यो, जुन, moment magnitude को फर्मुला अनेको, म्यूँ ए, D, A बनेको चा, मेरो एरियाओ, D बनेको, चा, ब्रेस्च लीपो, म्यूँ बनेको, मोडुला साफ्रीज जेटीटी, so, म्यूँ बनी चा, D बनी चा, A छाइना मसंग, और शिमाले ए निकालनो पर्यो, A बनेको चा, राप्चर एरियाओ, राप्चर एरियाओ बनेको, चा, राप्चर को लेंध इंटु, वी थो, L बनी चा, मसंग, B बनी चा, so, राप्चर एरियाओ बनेको, 100 इंटु, 10 तो दिपावर 3, इंटु, 50 इंटु, 10 तो दिपावर 3, so, एसला मॉल्टिप्लाई गरावता, कति उनिवायो, बनी चाहिए, यो, 3, 0, 10 तो दिपावर 9 मा गायो, 5 इंटु, 10 तो दिपावर 9 मीटर स्क्वेर बायो, so, एसको बालु चाहिए, या लगी जादा खेरी, जाहिए, मुको बालु 3.5 इंटु, 10 तो दिपावर 10, इंटु, एरिया बनेको, 5 इंटु, 10 तो दिपावर 9, इंटु, एबरेस स्लिप बनेको, 3.2, अब येसला मॉल्टिप्लाई गरता, 5.6 इंटु, 10 तो दिपावर 20 आयो, न्यूटन मीटर मा, अब आम्रो यो फार्मुला मा बायको, इंटु, 10 तो दिपावर 27 आयो, अब आम्रो मोमेंट माग्निटुट निकालाम, 2 by 3 log m0 minus 16, 2 by 3 log m0 का बैलो 5.6 इंटु, 10 तो दिपावर 27 निकाल्कुलेट करनो परे, log 5.6 इंटु, 10 तो दिपावर 27 वानिको कातियो, त्यसमा जे-16 गर्रे, इंटु, 2 by 3 करता, 7.83 आयो, अनिका आम्रो अर्थक्वेकों मोमेंट माग्निटुट जे, 7.83 होता रहिछा, तो आम्रो जे यस्तु क्रिशन सार्शो देवाने, यसरी जे शर्फ गर्ना साक्षा हूं, आप, next question तीरह जाओ, A seismograph located 200 km from epicenter of an earthquake, records a maximum ground displacement of 156 mm for a surface wave having period of 20 seconds based on this determined surface wave magnitude, अब आम्रो यूटा seismograph हमने गाशा, epicenter बाट 200 km पार आशा, यसले चाए, maximum ground displacement जे 156 mm तेहा हूं, सिस्मोग्राप मनेको आम्रो अर्थ्ख्वेक चाहे मेजर गरने युटाए डिवाइस भायो अनि तेस्पाची कती बन्दा हैरी फर्द सर्फेस आविंग दे प्रिएड अप्रिएड अप्रिएड वानेको 20 सेगंस दियो अब आम्रा सर्फेस वेड मैंग्निचुड निकालनो छा सो डिस्टेंस कती दियो सिस्मोग्राप कती डिस्टेंस पर राइचे 1200 किलोमीटर वनेको जस्ता यो आम्रो अर्थ वायो यहां चे आम्रों एपी सेंटर वायो वनीचे यह ती टुबेल अंडेड पर अचे आम्रों केच सिस्मोग्राप छा अनि तेस्पची मैक्सिमाम ग्राउंड डिस्प्लेश्मेंट चे यह वायो यह वनीगो चे गती चावन्द 156 mm अब यह सलाचे मैले क Freiमाल ईजानु पर इंट्व टैन तु तु पईर्षी गरें और यह वनीचे माइक्रों मीटर माँ जानचा। अब एस माझे न जोकी ने रेडियस आफ और्थ मनेको जै कती इसा बन्दा है रियू और्थ इक्वेल्स टू 6400 किलो मीटर सो 6400 किलो मीटर लाइचे महिले किये गरनों परे मीटर माला आता 6400 इंटु 10 to the power 3 हो निवायो इंटु 360 करता 10.74 डेगरी आयो अब सर्फेस मागनेचेट को फरुम्ला वानेको जै लोग A by T प्लस 1.66 लोग डेल प्लस 3.3 अब कती कैनी 3.5 लेहेगों जाए तैसमा जाए जाए तो ये बहनेको कती कैनी 2.6 mm अब ये लाच्या ये यो ए वानेको जै फरुम्ला माँ A ≜ माइक्शो आद माइक्रो मिटर माँचा चरो वार फिप हो निवायो बहन थे 156 ंटु 10 to the power 3 विवायो निवायो इने mm ला माँस अदा येरे जाए सो सरे कोईशन्स मा जो 15.6 mm रही जाये था कोईशन्स मा 15.6 mm रही जाये था कोईशन्स मा 15.6 mm रही जाये सो कथी वनी भायो 15.6 into 10 to the power 3 sorry 156 वा जो किया स्मा 15.6 into 10 to the power 3 divided by t1 जाये 20 भायो प्लस 1.66 लोग डेल वानेको 10.74 प्लस 3.3 अब एसला क्या लेटर मा आणनो 7.9 आउचा अब नेक्स क्याशन्स मा जाम calculate the difference in energy release due to earthquake of magnitude 7 and 8 अब एसमा जे क्या चा मन्दा हरी 7 magnitude को earthquake आउधा को energy निकालने चो एट magnitude को अर्थकोईग चे 7 magnitude को अर्थकोईग मन्दा कोथी लिया जे बड़ी स्ट्रोंग चा मन्नी कुरा जे आमने calculate करने हो अब आम इसांगा formula की चा मने लोग E मनेको चैं 11.8 प्लस 1.5 ms उन जाये ता 11.8 प्लस 1.5 ms ms मनेको चैं magnitude हो अब 7 को लागी निकालाम 7 को लागी चैं लोग E7 मना मैना 7 को लागी energy बानेको 11.8 प्लस 1.5 12.7 गरता 22.3 आयो अब यो लोग लाइचे मैले जे एता लाइज या दाहरी चैं एंटी लोग बनाता 10 to the power मा जाने बान तसो E7 मनेको 10 to the power 22.3 बायो अब अब 8 को लागी निकालाम 8 magnitude को लागी लोग E8 मनेको 11.8 प्लस 1.5 इंटी एट सो 23.8 उने बायो अब को बाली मा जाये अब आम लागी चैं में के दियो बन दाहरी चैं ए और्थक्वेक को सोर्स बाट 29 किलोमेटर बायो योटा साइट को जे PGA निकालना बायो यो बनेको प्यक ग्राउंड एक्सेलरेशन सो अनिते स्पाज यो अर्थक्वेक बनेको 7.6 मैंगनिचूट को शा अब आम लेचे एट्विनेशन लाग यूजगारे राशे यो PGA निकालना बायो अब मला दियेको फोकल दिस्टेंस बानेको चैंट 29 किलोमेटर शा अई ता आम राचे यो सोर्स बाट 29 किलोमेटर पर अको साइट मा निकालना बायो ता माइनस 1.8 लोग अर प्लस 25 यो जै मला फोर्मुला जै धाओनो पर यो सो लोग PGA बायो इकोलस्टू 6.74 प्लस 0.859 प्लस इंटू सारी M मानेको जै 7.6 माइनस 1.8 अलन 29 29 आर को व्यालु 29 किलोमेटर शा आर किलोमेटर में राखनी हो 29 प्लस 25 गर्दा खेरी 6.088 आयो अब यो लोग लाई जै मले एंटी लोग बनाऊ ता E को पावर मा जानी बायो किना नेचुराल लोग उसो PGA बनेको E को पावर 6.088 विच इस इक्वेल स्टू 440.64 अब योनि अब यो मैले चै क्ये गरनू पर चा PGA चै इस जी में राखनू पर चा तही वार 4.4064 ला 9.81 ले डिवाइड गरे वाने अगार पशाडी G लेहना पाई शो 0.449 G मिटर पर सेकेंड इस्क्वाइर अब और को क्वेशन सेम एस ताई क्वेशन PGA निकालने तर डाइग्राम ब अब कश यार निकालने बांद हैरी एला एसर एक्स्टें गरेम बाने चै एसर एक्स्टेंड गरेम बाने अब पाईथा गराश यूज गरना पाईए न्योग पूरा ठहट्टी चा यो आदाम अशा बचा इस फिफटीन उनी बायो सो अडरू vi inm कोई स्क्वार फिफटीन को पर चा, M को अभे magnitude बाई आलियो, यह सरी गार एको PGA, 6 cm पर सेकिन स्कार में इसकिन चा, लोग PGA एकोल चो 6.74 प्लस 0.8592 M को वाल्यू 6.5 चा, माइनस 1.8, LN 21.25 वायो, यहार को वाल्यू प्लस 25, यह सरी आम ले सल्व गारना सक्साँ, मादन सक्साँ, यहास मत्सी लूचर माँवा भाल्यू थाल्यू 3. झाल झाल झाल